नमस्कार, आप देख रहे हैं Dainik Bhaskar Uttarakhand U P. मैं हूं आपके साथ Akansha Thapa. डालते हैं एक नजर उत्तराखंड की खबरों पर। आज की बड़ी खबर, सीएम रावत ने पुलिस जवानों के बलिदान को किया याद, की बड़ी घोषणाएं। पुलिस स्मृति दिवस के मौके पर बुधवार को पुलिस लाइन में मुख्यमंत्री ने सहायक उप निरीक्षक से निरीक्षक स्तर तक के कार्मिकों के लिए हर पाँच वर्ष में वर्दी भत्ता में एक हजार रुपए की बढ़ोतरी की घोषणा की। यही नहीं, पुलिस कार्मिकों की मृत्यु होने पर आश्रित परिवार को तत्काल एक लाख रुपए की आर्थिक सहायता दिए जाने के लिए पुलिस शहीद कोष में पिछहत्तर लाख रुपए का अनुदान स्वीकृति करने की घोषणा की। धार्मिक प्रतिष्ठानों के अतिक्रमण पर चली जेसीबी, प्रशासन से हुई झड़प। धार्मिक प्रतिष्ठानों के अतिक्रमण स्वयं हटाने का दिया गया समय खत्म हो गया है, जिसके बाद आज से प्रशासन की टीम ने शहर भर में हुए धार्मिक प्रतिष्ठानों के अतिक्रमण पर जेसीबी चला दी। बुधवार शाम तक बताया गया कि 18 प्रतिष्ठानों के अतिक्रमण ध्वस्त किए गए। कैदियों की रिहाई की फाइल राजभवन ने लौटाई। राजभवन ने इस मुकदमे के संबंध में पूरी जानकारी न होने का हवाला देते हुए फाइल वापस की है। इसके अलावा कैदियों के परिहार की समय सीमा गुजरने का हवाला देते हुए राजभवन ने अब इस औचित्य को सही नहीं ठहराया है। इससे स्वतंत्रता दिवस पर मिलने वाली रिहाई का इंतजार कर रहे कैदियों को खासा झटका लगा है। सुगम्य भारत की बात और सीढ़ियां नाप रहे दिव्यांग। कोरोनेशन अस्पताल में दिव्यांग प्रमाण पत्र बनवाना दिव्यांगजनों के लिए काफी पीड़ादायी साबित हुआ है। प्रमाण पत्र के लिए उन्हें दो मंजिल चढ़नी पड़ रही है। इसके अलावा कई अन्य समस्याओं का भी उन्हें सामना करना पड़ा। डिप्टी रेंजर व वन दारोगा पर अभद्रता का आरोप। राजाजी नेशनल पार्क के तहत कांसरो रेंज में तैनात चालक ने डिप्टी रेंजर और वन दारोगा पर अभद्रता का आरोप लगाया। साथ ही वन्यजीव प्रतिपालक से आरोपितों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। याद रखें, कोरोना वायरस संक्रमण से बचने के लिए सामाजिक दूरी बहुत जरूरी है, यानी आपस में दो गज की पर्याप्त दूरी रखने में ही समझदारी है। ना भीड़ इकट्ठी करें और ना ही उसमें शामिल हों। इसी के साथ मैं Akansha Thapa आपसे विदा लेती हूँ। मिलते हैं अगले News Bulletin में, तब तक के लिए देखते रहिए Dainik Bhaskar Uttarakhand U P. धन्यवाद।